आज गुल्ली बुली और शौन ट्रेन से सफर कर रहे हैं क्योंकि ये लोग किसी दूसरे शहर शौन का इलाज कराने जा रहे हैं और इस वक्त बाहर बारिश भी हो रही है गुल्ली बुली और शौन अपनी सीट पर बैठे हुए हैं गुल्ली गुल्ली से कहता है कि गुल्ली एक बात तो बताओ आखिर हम शौन का क्या इलाज कराने जा रहे हैं मतलब मुझे तो शौन एकदम सही सलामत दिख रहा है मुझे तो शौन किसी तकलीफ में नहीं नजर आ रहा गुली कहता है कि बुली दरसल शौन के दिमाग का स्कुरूड हीला हो गया है तुमें काम करो, शौन से कोई सवाल पूच कर देखो, तुमें खुद ही पता चल जाएगा बुली शौन से कहता है कि अच्छा शौन ये बताओ कि तुम्हें ट्रेन में सफर करते हुए कैसा लग रहा है शौन कहता है कि बुली लगता है तुम्हारे दिमाग का स्कुरूड हीला हो गया है हम लोग तो बस में जा रहे हैं और तुम लोगों को भी यही समय मिला था कहीं जाने का दो पहर में भला इतनी धूप में कौन निकलता है घर से बाहर बुली कहता है कि तुमने तो सही कहा था गुली शौन का दिमाग तो सच में ढीला हो गया है हम लोग ट्रेन से जा रहे हैं लेकिन इसे लग रहा है कि यह बस में है और उपर से रात को दिन समझ रहा है गुली कहता है कि इसी को तो ठीक कराने के लिए हम शौन को डॉक्टर के पास ले जा रहे हैं शौन कहता है कि डॉक्टर के पास क्यों जा रहे हो तुम गुली तुम्हारी तबियत तो ठीक लग रही है गुल्ली कहता है कि अरे शौन तुम्हें काम करो तुम तब तक हेड़फोन लगा के कोई भोजपूरी गाना सुन लो उससे तुम्हारा मन भी लगा रहेगा शौन कहता है कि लेकिन हेड़फोन कहा है यहां गुल्ले बुल्ली कहता है कि अपने बगल में तो देखो शौन ये रहा हेड़फोन हेड़फोन कान पर लगा कर तब तक थोड़े ठुमके लगा लो तुम्हारा मन भी लगा रहेगा और शौन हेड़फोन में गाना लगा कर डांस करने लगता है बुली कहता है कि गुली शौन तु काफी अच्छा डांस कर रहा है क्यों ना हम भी थोड़े ठुमके लगा ही ले और फिर गुली बुली भी शौन के साथ डांस करने लगते हैं और अरी ये कौन है जो गुली बुली की तरफ आ रहा है और वो लड़का गुली बुली के पास आकर खड़ा हो जाता है और गुली से कहता है कि गुली बुली मुझे तुम लोगों की हेल्प चाहिए ये सुनते ही गुली और बुली अपने पीछे मुड़ कर उस लड़की को अपने सामने खड़ा देखते हैं गुली कहता है कि तुम कौन हो चोटू और तुम हमें कैसे जानते हो वो लड़का कहता है कि गुली बुली तुम्हें कौन नहीं जानता तुम्हारी वीडियो तो मेरे घर में सभी लोग देखते हैं और पसंद भी करते हैं गुली कहता है कि अच्छा अच्छा वैसे तुम्हारा नाम क्या है भाई वो लड़का गुली से कहता है कि मेरा नाम रौनी है और मैं इस ट्रेन से अपने एक दोस्त के साथ घर जा रहा हूँ गुली कहता है कि अच्छा फिर तुम्हें क्या हेल्प चाहिए रॉनी भाई वो लड़का रॉनी गुली से कहता है कि गुली दरसल मेरे दोस्त की अचानक से तवियत काफी जादा खराब हो गई है ऐसा लग रहा है कि उसे कोई दौरा पड़ रहा है अगर उसे जल्दी से जल्दी किसी हॉस्पिटल नहीं ले जाया गया तो मेरा दोस्त मर जाएगा हमें किसी डॉक्टर के पास उसे जल्दी से जल्दी लेकर जाना होगा मैं अपने दोस्त को ऐसे अकेला नहीं छोड़ सकता गुली कहता है कि हमें इसकी मदद करनी चाहिए गुली आखिर बात इसके दोस्त की है गुली कहता है कि हाँ गुली दोस्तों के लिए तो हम अपनी जान भी दे सकते हैं और गुली पीछे मुड़कर शौन से कहता है कि शौन हेडफून का गाना बंद करो और मेरी बात सुनो पहले शौन गाना बंद करके डांस करना बंद कर देता है और गुली से कहता है कि हाँ गुली क्या हुआ तुमने मुझे डांस करने से क्यों रोक दिया और अर ये तुम्हारे पीछे कौन खड़ा है गुली कहता है कि शौन ये रौनी है और रौनी हमारे साथ इस ट्रेन में सफर कर रहा है लेकिन अचानक से इसके दोस्त की तबियत काफी ज़ादा खराब हो गई और इसलिए हमें इसके दोस्त को लेकर किसी हॉस्पिटल में चलना होगा शौन कहता है कि गुली गुली जहां बात दोस्ती की आ जाती है तो मैं बहुत इमोशनल हो जाता हूँ मैं बचाऊंगा इसके दोस्त की जान चलो जहां चलना है मैं तुम्हारे साथ हूँ रौनी भाई रौनी कहता है कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया शौन वैसे मैं तुम्हारा बहुत बड़ा फैन हूँ मैंने तुम लोगों के सारे वीडियोस देखे हैं बस एक शिकायत है मेरी तुम लोगों से वीडियो बहुत लेट अपलोड करते हो तुम लोग बुली कहता है कि अपसे जल्दी जल्दी करेंगे रौनी भाई चलो अब तुम्हारे दोस्त के पास चलते हैं देखते हैं क्या तकलीफ है उसे और थोड़ी ही देर में ये लोग रौनी के साथ उसके दोस्त के पास पहुँचाते हैं अरे ये रौनी के दोस्त की तबियत तो बहुत जादा खराब लग रही है गुली कहता है कि आखिर इसे हुआ क्या है रौनी और ऐसा कपसे हो रहा है कैसा आजीबों गरीब दिख रहा है तुम्हारा दोस्त रौनी कहता है कि गुली यही एक घंटे से मेरा दोस्त इसी हालत में है मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था इसलिए तो मैं तुम लोगों के पास हेल्प के लिए आया बुली कहता है कि इसकी तबियत बहुत जादा खराब है गुली हमें यही रास्ते में किसी जगह उतरना होगा और किसी हॉस्पिटल में दिखाना होगा वरना कहीं इसकी जान खत्रे में ना आ जाए शौन कहता है कि ठीक है गुली बुली इसके साथ ही हम अगले स्टेशन पर उतर जाते हैं और आसपास में किजी हॉस्पिटल में ले चलते हैं और ये लोग उस लड़के को लेकर एक जगा आगे ट्रेन से नीचे उतर आते हैं शौन कहता है कि हम नीचे तो उतर आए गुल्ली गुल्ली लेकिन यहाँ हॉस्पिटल कहां ढूंडेंगे हम बुल्ली कहता है कि वो देखो शौन वहाँ एक बड़ा सा प्लस का निशान बना है पक्का यह हॉस्पिटल का ही निशान है चलो हम वहीं पर चलते हैं और ये लोग उस हॉस्पिटल के सामने आ जाते हैं रौनी कहता है कि ये तो बड़ा डरावना लग रहा है गुल्ली-बुल्ली मेरा तो मन ही नहीं कर रहा है अंदर जाने का गुल्ली कहता है कि जाना तो पड़ेगा ही ना रौनी नहीं तो तुमारा दोस्ट बचने नहीं वाला मजबूरी है हमारी भी लेकिन अरे ये क्या ये हॉस्पिटल का दर्वाजा अपने आप कैसे खुल गया रॉनी कहता है कि ये दर्वाजा अपने आप कैसे खुल रहा है गुली बुली शौन कहता है कि अरे रॉनी भाई डरो मत हवा से खुल गया होगा चलो चलते हैं अंदर लेकिन इन लोगों ने यहाँ पर आकर बहुत बड़ी गलती कर दी है क्योंकि यहाँ पर एक पागल डॉक्टर डी रहता है और जो भी यहाँ इलाज कराने आता है तो डॉक्टर डी उन सभी को मार देता है और उन लोगों पर एक्सपेरिमेंट करता है और लगता है आज डॉक्टर डी इन्हीं लोगों पर एक्सपेरिमेंट करने वाला है तो दोस्तों क्या लगता है आपको क्या ये लोग भी डॉक्टर डी का शिकार हो जाएंगे क्या ये लोग यहां से बच कर निकल पाएंगे ये देखेंगे हम इस कहानी के अगले भाग में तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आयो तो इस वीडियो का भी एक लाइक कर दें और नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब के बटन को दबा कर चलन को सब्सक्राइब कर लें और साथी नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें ताकि जैसी मैं इसका नेक्ष्ट पार्ट अपलोट करूँ तो आपको तुरंट पता चल जाए